नमस्कार, मैं हूँ डॉक्टर आजेभांबी और हम बताने जा रहे हैं 30 अगस्त 2014 का भुष्वल आज के दिन जो विशेज घटना घट रही है आकाश में वो चंद्रमा और प्रस्पती के मद्धे घट रही है जो दोनों के मद्धे में एक semi sextile है जिसका डिग्री के हम बात करें तो वो 30 डिग्री से पढ़ता है तो 30 डिग्री के अंतर से होता है जो 30 डिग्री के अंतर पे ग्रह होता है तो उसको अच्छा मनते हैं वहां से भी हमको अच्छे रिज़व लिटे हैं अभी किसी ITN ने में तो हमने एक प्रोग्राम किया था बीच में जिसमें हमने बता है कि जोतिश में ट्रिग्नोमेटरी यानि रेखागड़ित का बड़ा इस्निमाल होता है तो उन्होंने मेरे को बताया वो आई-ई-एम में है कि जब मैं आई-ई-एम कर रहा था तो हमको हमारे वे एक आकाश का तो उसमें जो आप एंगल बात कर रहे हैं आप तो वेदिक समय की बात कर रहे हैं तो पांच-छेजार साल पहले का इतियास है लेकिन हमको भी वो करना पड़ता है वहां से हम प्रकार से लिएके और पूरे एंगल बना के जब देखते हैं तो हमको एक्जेक्ट रिजल्ट कुंडली मना रहे हैं तो अलग पराश्र के सूत्रे, जैमनी और परामेरिक के सूत्रे उनको लगाएं लेकिन अगर हम गोचर की बात कर रहे तो हमको ट्रिग्नोमेट्री लगाने पड़े, लगानी तो वहां पड़ती है, यहां हमको पूरी तरह से लगानी पड़े, कि नहीं लगाएंगे, तो हमारे पढ़नाम अदकच्रे हो जाएंगे, इसलिए आज का सेमिसेक्सेल है, चंदरमा और उसका, वैसे भी आप जानते ही कि जब चंदरमा से शनी 30 दिंगरी आगे चला जाता है तो हमझा जात थो हम बोलते हां, ėी साड़े साती खतम हो जात्य है, तो हम बोलते, आप जापनी 50 दिंगरी आगे चला जाता है, तो वह संविसेक्सेल हुगा, तो इस selfishness नहीं हो और गुरु के बद्धि में है, यह ब वो दोनों शुब ग्रहें, वो दोनों का connection है, यानि चंदर्मा अगर आगे चला गया, इसका मतलब यह हुआ कि आप जो भी बील करना चाहरें, माणी से जो भी आप बात करना चाहरें, जो भी धर की समझ्याओं को आप अप हल करना चाहरें, जो भी मित्रता में कोई अगर कट इसना ही आई है, इन सारी चीज़ों के हल आसानी से प्राप्त किये जा सकते हैं, इसमें जो राशियां है, शुब राशियां हैं बताए देता हूं, उसे मेशे है, मिथुन है, सिंग है, कन्या है, ब्रिश्चिक है, मकर है, कुम्ब है और मीन है. जरूर ट्लिक करें.